हेलो एवरिबाइन इडियम शस्पर आपका स्वागत है तो सर्दियों का मौसम शुरू होते ही बाजार में धेर सारी ताजा-ताजा गाजर मिलना शुरू हो गई है जिसे देखते ही उसका हलवा या फिर मिठी-मिठी सी स्वाधिश्च चीजे बनाने का मन होता है लेकिन उसक के लिए गाजर को गिसना होता है उसे कद्दुकस करना होता है जिसमें पढ़ जाती है धेर सारी महनत और कभी-कभी तो पसीने भी छूट जाते हैं जिससे बचने के लिए मैंने आपके साथ काफी पहले बिना गाजर को किसे उसका हलवा बनाने की मेरी सिक्रेट ट्रिक शे करते हैं इसके लिए मैंने में 15RO की लो गाजर ली है जिसे मेंने अच्छे से पानी से वाश किया है और फिर उसका छिलका हटा करके इस तरह के रफली पीस्व कैट कर लिए हैं यहां पर मैंने गाजर का छिलका आकर की उसक7 फ्म कश्री एलेकिन हलवा बनाने में मैं इसका क्योंकि इस मिठाई को बनाने के लिए हम इसे दूद में बिल्कुल नहीं पकाने वाले हैं तो छिलका पकने में ज्यादा समय लेता है इसके लिए मैंने गाजर के छिलके हटा दिये हैं और फिर इस तरह से टुकड़े कट कर लिए हैं तो हमें इस तरह से गाजर को काट लेना इसके टुकड़े कर लेने हैं अब इसके बाद mixi का एक grinder jar लेंगे जिसमें गाजर के इन टुकड़ों को हम इस तरह से भर लेंगे यहाँ पर हमें इस jar को पूरा नहीं भरना है गाजर के टुकड़ों से लगभग आधा इसे भर लेना है और अब हमें इसे grind करेंगे mixi में जि एक बार इसे दबाएंगे फिर छोड़ेंगे और फिर दबाएंगे इस तरह से रोक रोक कर हम mixi को चलाएंगे इसा करने से गाजर के यह जो टुकड़े हैं यह उपर नीचे होते जाएंगे और सारे टुकड़े बिल्कुल सही से कद्दुकस हो जाएंगे और ऐसा हमें तो बस इसी तरह से हमें सभी गाजर को कद्दुकस कर लेना है और फिर यह देखे हमारी यह जो गाजर है बिना किसी महनत के जटपट से इस तरह से तयार हो जाएगी और एकदम अच्छे से कद्दुकस होई है यह देखिए जिसका हम हलवा भी बना सकते हैं बर्फी या के रखे हैं वह हमें इसी तरह से तयार करने हैं मिक्सी में कद्दुकस करने हैं जिसमें जरा भी महनत नहीं लगेगी हमें तो इस तरह से बिना किसी महनत बिना किसी परेशानी के मैंने सभी गाजर के टुकड़ों को कद्दुकस कर लिया है मिक्सी की मदद से जिसकी की अब अब हम स्वाधिश्टी सी मिठाई बनाएंगे अब गेंस पर मैंने कड़ाई को गरम होने के लिए रखा है जिसमें हम डालेंगे दो बड़े चमच देसी गी गी की जाएगे पर डालडा गी का या फिर रिफाइंड ओयल का यूज़ भी कर सकते हैं लेकिन देसी गी से पांस से दस मिनिट के लिए या फिर तब तक जब तक की गाजर का सारा पानी अच्छे से सूखना जाए और यह पहले से थोड़ी सिकोड़ना जाए और इसे हम बीच-बीच में चमच से चलाते भी रहेंगे ताकि गाजर कड़ाई में जलना जाए तो बस इसी तरह से हमें गाजर को पहले भून लेना है अच्छे से पका लेना है तो यहाँ पर मुझे गाजर को भूनते हुए 5 मिट हो गए है और इतने में गाजर का कलर हलका सा चेंज हो गया है लेकिन अभी भी इसमें काफी पानी है तो हमें इसे और भी भूनना है और अच्छे से पकाना है इस और चीनी हमें अपने टेस्ट के अकोडिंग डाली है जितना आपको मीठा पसंद हो उतना आप इसमें कर सकते हो मीठा लेकिन गाजर में ऐसे तो जादा चीनी नहीं पड़ती है लेकिन क्योंकि हम इसकी बर्फी बनाने वाले हैं तो वो ठंडी होने के बाद उसमें मीठापन कम ना रह जाए इसके लिए हम इसमें थोड़ी सी एक्स्रा चीनी मिलाएंगे हलवे के मुकाबले में तो मैंने इसमें लगभग 3-4 कप चीनी मिलाई है और इसे हम अच्छे से अब पकाएंगे क्योंकि चीनी फिर से अपना पानी छोड़ देगी तो चीनी के साथ भी मैंने इसे एकदम अच्छे से पका लिया है और चीनी का जितना पी पानी था वो सारा सूक चुका है तो अब इसमें मैं डाल रही हूँ ये एक कप डेसिकेटड कोकोनट यानि की नारियल का बूरा जिससे की हमारी ये जो परफी है एकदम परफेक्ट बनेगी और टेस्ट तो बहुत ही अच्छा आएगा इससे तो इसे भी हम भूनेंगे इसके सार अब इस मिठाई को एक इलाइची की खुश्बु के साथ बहुत ही बढ़ जाता है तो इलाइची को मैंने इसमें अच्छे से मिक्स कर दिया है अब इसमें मैं डाल रहे हूँ ये एक कप मिल्क पावडर यहां पर हमने दूद का यूज नहीं किया है मिल्क पावडर का यूज किया है तो इसे हम इ फिर से अच्छे से भूनना है अच्छे से पकाना है यहां पर हमें इस मिठाई को इस बर्फी को बनाने के लिए मिल्क पाउडर और डेसिकेटड कोकोनट इन दोनों का ही यूज जरूर करना है इनी से हमारी जो बर्फी है वह एकदम पर्फेक्ट बनेगी साथ ही में अगर आ इस तरह से पका लेना है अब हम इस बर्फी को इस मिठाई को सेट करेंगे और फ्लेम को तुरंत ही बंद कर देंगे तो यह एकदम अच्छे से पक चुका है तो अब हम इसकी बर्फी जमाएंगे अब मैंने यहां पर एक टिल लिया है जिसमें मैंने बटर पेपर को इस तर दालेंगे इस तरह से अब हमें इस सेट होने के लिए छोड़ना होगा तो इसमें लगभग चार से पांच कंटे लग जाएंगे यह देखे अब हमारे यह गाजर की बर्फी एकदम अच्छे से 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 हो कही है और सर्दियों के मौसम में यह और भी जल्दी से से जाती है तो अब हम इसके पीसेस कट कर रेगे, तो किसी भी शेप में आप इसologist क綁ट पर सकते हो के विस्पा के βर्फी शेप का रही हूं इस नियुकर देगे हैं उब हम किने सीमी के लग लेजंट वह तो बना करन कर pessoal park में रससे को अफिल हो जोर। प्लेट में निकाल लेते हैं ताकि हम इसे जल्दी से खाकर को इनजोई कर पाई तो बिना किसी परेशानी के बिना महनत के बीना गाजर को की से बिना दूद और मावे के हमारी इस वाधिश्ड से का जर की बने करके तयार है क्थाने के लिए जो कि बहुत ही तेस्टी भी प्रिक पसंद आई हो तो प्रीज इसे जरू लाइक करें शेर करें इसे दूसरों के साथ और अगर आप नहीं हो हमारे चैनल पर तो प्रीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ब्लुकुल भी ना भूले ताकि आगे पर आप कसी तरह की रेसिपी इस मिलती रहे हम नेक्स रे